रेट बटन को दबाईए और सब्सक्राइब की जब एक चनल को और साथे साथ इस बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए हमारा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो यह काफी बड़ी प्रॉब्लम है तो यह काफी बड़ी प्रॉब्लम है यहां पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है हमारे गुड़ लग एप सूट काम कर रहा है मतलब कि वर्क की नहीं कर रहा है काम कर रहो है यह मतलब एप्लिकेशन इंस्टाल करने की नहीं आ रही है तो यहां पर आज की स्वीडियो में आपको यही बताऊंगा का इसके लावे एक और मितड़ है जिसको आप अपनी डिवाइस पर अप्लाय कर सकते हैं और गुड़ लग एप सूट को जो है इंजोए कर सकते हैं जो आपका रिसें टासबार है नोटिफिकेशन पैनल है साधे-साध यहां पर आपके लोग स्क्रीन है आप इन चीज़ों को किस्टमाइज कर सकते हैं सबसे पहले चीज़ आपको एक नीचे लिंक मिल जाएगा डिस्क्रेप्शन में जहां पर आपको जो एक गुड़ लग सूट की जो एप्लिकेशन से वह मिल जाएंगी चार अप्लिकेशन से एक्चुली में हैं तो काफ़दारी अप्लिकेशन यहां पर तीन है और जो में गुड़ लग एप की मैन अप्लिकेशन ने में मैंने दियुए बट वह वो वह नहीं करेंगी बट फिर भी आप चाहें तो पिडिवाइस पे स्कूश कर सकते हैं यहां पर सबसे पहली है लोग स्टार को एक टार एंड टाक्स चेंजर यहां पर इस्टार करना है इस्टार करने के बाद एक अप्लिकेशन और उसका बी लिंक आपको निचे डिस्क्रेप्शन में मिल लागा जो की कुई शॉटकट में करके नाम से जो ए प्लेस्टोर पे अवलेबले आप चाहें तो प्लेस्टोर से डालोड कर सकते हैं बागी प्लेस्ट सार कर जो लोगो ए यानि का अप्लीकेशन और बाद वह नजरा जाएगा उसको आपन के लिएक अप्मी देवाइस को अच्छी तरीकिस कर सकते हैं मैंने इसको पहले एक वीडिवाइस ने दे दो आम पां से जाकर और आप उस वीडियो को देखिए मुआ जरूर देखिए वो है हमारी Log Star और इसके लावर Task Changer यहाँ पर हम लिगेंगे Log Star और Log Star रिखता ही जो है यहाँ पर हमारा Log Star और जो Application का Logo है वो नज़र आ जाएगा अब ज्यसे हैप इस पर क्लिक करेंगे गरें अगें ट्रॉय पर क्लिक करना है एंद यहाँ पर जो Log Screen Star है वो आपकी कस्टमाइज हो जाएगी काफ़ जाएगी काफ़ जादा यह application personally मेरी favorite है क्योंकि मुझे अपनी lock screen कस्टमाइज करना काफ़ जादा पसंद है बाकि आप मुझे बताना आपके कोन सी application favorite है and again इनका जो full usage है जो पूरा review है वो मैंने पहले upload करा हुआ है और ज़रूस वीडियो को देखना अगर आपने नहीं देखी है अगर आपको मालूम है तो जादा बैठा रहे है otherwise आप उस वीडियो को देख करेंगे इनके बारे में और भी जादा जान सकते है यहाँ पर हमारी जो आखरी application है वो है task changer जो की काफ़े जादा demand में थी यानिके काफ़े सारे लोगों की request ही कही है experience UI 9.5 में Samsung inbuilt कर दे पर Samsung नहीं करा पर कोई बात नहीं आप इसे को manually install कर सकते हैं और जैसे आप इसकी application को अन करेंगे और turn on करेंगे यह automatic आपकी device पे available हो जाएगा नहीं के enable हो जाएगा और उसके बाद में यहां पर आपको काफ़े सारे option देखने को मिल जाएगे यह मैंने हर एक application के जो function से वो detail में explain करेंगे उस video में by the way यहां पर जो blur effect का option है वो J6 में support नहीं करता है even J8 में भी नहीं करता है because इनका जो GPO वो इतना powerful नहीं है as compared to Samsung A-series अगर हम compare करते है Samsung A-series सी है किसी और device से तो यहां पर blur effect का आपको effect नहीं देखने को में जाएगा नहीं notification panel पर नहीं task changer पर जो कि काफ़जारी users को चाहिए जो कि मैंने आपको पिछली वीडियो में दिखा है A-series पर करके A5 2017 पर उसका GPU काफ़ी powerful as compared to this one so यहींता आज किस वीडियो में I hope आपके वीडियो पसंद आए कि वीडियो चे लगते हैं तो इस वीडियो को लाइक किजाए अगर आप अपने चैनल पर नहीं हैं तो सब्सक्राइब करें के मज़ाना मैं मिलता हुआ आप से किस ऐसे अगले इंट्रेस्टिंग वीडियो में so see you in my next video signing out